हेलो फ्रेंड्स तो welcome to my channel. तो आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त sweetrecipe छेने की mithai Cham Cham बनाती हूँ। तो चलिए बनाते हैं, बहुत ही अच्छी बनती, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो इसके लिए मैंने ना सबसे पहले आधा लीटर दूध लिया और यहाँ पे ना आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं, गाय का, भैंस का या फिर पैकेट वाला दूध। तो हम इसके एक उबाल आने तक इसका वेट करेंगे। तो तब तक हम चलते हैं यहाँ नींबू का रस निकाल लेते हैं जिससे हम इसे फाड़ेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक नींबू लिया है, इसके मैंने अच्छे से रस निकाल लिया है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है। तो हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे चलाते हुए इसके ठंडे होने तक इसका वेट करेंगे। और यहाँ पे हमें इसे बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, बस गुनगुना रहने तक ठंडा करना है ताकि हम बर्तन को छू सकें। बहुत ज़्यादा ठंडा करेंगे तो फिर हमारा दूध फटेगा नहीं। तो बस आप देखिए कितनी अच्छी तरीके से हो चुका है, गुनगुना रह चुका है दूध। तो अब हम इसमें नींबू का रस डालेंगे, एक साथ पूरा नहीं डाल देंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालते हुए चलाते जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए हल्का कम कम सा ये फट रहा है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आधे पीसेस और डालें। तो यहाँ पे देखिए मैंने आधा नींबू का रस और इसमें डाला। अब देखिए कमाल, कितनी बढ़िया तरीके से ये हो जाएगा, एकदम अलग हो जाएगा। आप इसकी जगह विनेगर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने नींबू का रस यूज़ किया है। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये अलग-अलग हो गया, पानी अलग और ये पनीर पनीर अलग। तो बस आप देखिए ये रेडी हो चुका है। अब हम इसे अलग बर्तन में निकाल लेंगे, इसके पानी को अलग कर लेंगे और इसे हम अलग कर लेंगे। तो चलते हैं, इसके लिए मैंने एक बर्तन लिया है, इस पे हम कोई भी कॉटन का कपड़ा रखेंगे, इस पे डाल देंगे यहाँ पे देखिए, और फिर इसमें हमने जो ये तैयार कर रखा है इसे डालेंगे ध्यान से ताकि ये गिरे नहीं। तो हमें इसे सारा इसमें डाल देना है। इसे डालने के बाद फ्रेंड्स हमें इसे बहुत अच्छे तरीके से बिल्कुल हाथों की हेल्प से दबा दबा के इसके सारा पानी निकाल देना है, बिल्कुल इसमें पानी ना रह जाए। तो देखिए यहाँ पे मैं इसे अच्छे से पकड़ के उठाती हूँ और इसके सारे पानी अच्छे से ऐसे निकाल दूँगी। अब यहाँ पे मैंने इसका सारा पानी तो निकाल लिया, लेकिन मैंने इसे नींबू का रस इसमें डाला था तो बहुत ज़्यादा इसमें खट्टा खट्टा फ्लेवर आया रहेगा। तो हमें इसके ऊपर से अलग से पानी डालकर इसे अच्छे से धो लेना है। तो चलते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पे देखिए इसे खोलेंगे और इसमें हम अलग से पानी डाल के इसे बहुत अच्छी तरीके से धो लेंगे और इसका सारा पानी हमें निचोड़ लेना है, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं रहने देना है, नहीं तो फिर ये बहुत ज़्यादा गीला होने लगेगा। बिल्कुल इसका पानी देखिए बस निकल चुका है। तो अब हम इसे अलग बर्तन में निकालेंगे। आप देखिए कितना ज़्यादा ड्राई हो चुका है। तुरंत मैंने हाथों से दबा दबा के सारे पानी निकाल दिए हैं, कोई हमें आधे घंटे, एक घंटे तक रखने का वेट नहीं करना है। तो बस ये रेडी है। अब हम इसे हाथों की हेल्प से बहुत अच्छे तरीके से हमें गूंद लेना है, बिल्कुल इसे सॉफ्ट कर लेना है बहुत अच्छी तरीके से, तो बहुत ईजिली हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच सूजी बारीक वाली मैंने ली है, इसमें इसे डाल देंगे। और मैंने एक पिंच बेकिंग पाउडर इसमें यूज़ किया है, तो इसे डाल देंगे इसमें। इसे डालने के बाद अब हमें फिर से इसे अच्छे से मिलाना है सारा, तो हम ऐसे ही मिला देंगे इसे सारा अच्छे से। और फिर हमें इसको कुछ अच्छा कलर देने के लिए आप चाहें तो बिल्कुल ऐसे सिंपल भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने येलो Food कलर यूज़ किया है। इसे डाल देंगे इसमें, थोड़ा सा बचा है इसे भी मिला देंगे। अच्छे से मिला के इसका आटा तैयार कर लेंगे। देखिए ये रेडी है। अब आगे की तरफ चलते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसे लिया और इसे ऐसे लंबा लंबा कर लिया और हम इसे बराबर से टुकड़ों में तोड़ देंगे। तो यहाँ पे सात पीसेस बने हुए हैं। तो अब हम चलते हैं इसकी अच्छे से इस तरीके से शेप देंगे। ऐसे ही बनाना है बिल्कुल हाथों की हेल्प से, चिकना चिकना, बिल्कुल इसको फटने नहीं देना है। तो बस बहुत अच्छी तरीके से हाथों में थोड़ी देर रोल करेंगे और बस ऐसा कर देंगे। तो यहाँ पे ये सारा हो चुका है। आप देखिए सारे पीसेस बन के तैयार हैं। तो अब चलते हैं हम आगे की तरफ। तो यहाँ मैंने एक पैन में एक कप चीनी यूज़ की है और इसमें हम डालेंगे दो कप के करीब पानी। एक कप दो कप मैंने पानी डाल दिया और हमें इसे फुल आंच पे पकने देना है। बिल्कुल फुल आंच करना है, नॉर्मल मीडियम बिल्कुल नहीं करना है, फुल आंच रहने देना है। तो सारा इसमें डाल देंगे और इसे ढक के हमें 20 मिनट तक पकने देना है, बिल्कुल नहीं हटाना। 20 मिनट बाद ढक्कन खोलेंगे। देखिए कितना ज़्यादा शेप में भी बड़ा हो चुका है, अच्छा भी हो चुका है। तो बस हमें ढक्कन खोलकर इसे नॉर्मली एक दो मिनट तक और पकने देना है और फिर हम गैस ऑफ कर देंगे। तो यस गाइस, ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से रेडी हो चुका है। थोड़ा ठंडा हो जाए तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये ठंडा हो चुका है, मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। बस इसमें एक कमी रह जाती है कि ये थोड़ा फ्लैट हो जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स हमारे यहाँ बर्तन थोड़े छोटे होते हैं और जो हलवाई बनाते हैं उनके बर्तन थोड़े बड़े-बड़े होते हैं, इस वजह से ये फ्लैट नहीं होते हैं। यहाँ पे हो गया, फिर भी टेस्ट में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बिल्कुल वही टेस्ट वही टेक्सचर आएगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो अब हम इसमें नारियल का बुरादा बिल्कुल लगाते जाएंगे और इसे रखते जाएंगे। अगर आपको नारियल नहीं पसंद तो आप मत लगाइए। तो मैं आपको यहाँ पे तोड़ के दिखाती हूँ, देखिए कितना बढ़िया ये है। तो यस फ्रेंड्स, मज़ेदार चमचम बन के तैयार है।